कोनीचिवा मीनासान नमस्कार आज से शुरू होने वाली जापानी भाषा एक परिचे की इस सीरीज के पहले लेक्चर में आप सबका बहुत हार्दिक स्वागत है हार्दिक अभिनंदन मैं वत्सला मिस्रा हूँ और IIT कानपूर के फॉरन लैंग्विज प्रोग्राम में बहुत समय से जापानी भाषा पढ़ा रही हूँ ये सीरीज को शुरू करने से पहले इन लेक्चर को शुरू करने से पहले ये सीरीज क्यूं बनाई गई हिंदी में इसके बारे में आप से थोड़ी सी कुछ बाते करना चाहते हैं तो देखिए जापान के बारे में हमेशा से इक जग्यासा से बनी रहती है मन में कि कैसा देश है कैसे वहां के लोग हैं खास करके बच्छपन में जब सुनते थे समुराई या उनका कीमोनो जो उनका परिधान है वो या उनकी संस्कृति के बारे में तो बहुत एक अलग से मन करता था कि जाने उसके बारे में यदि हम आज के दौर को देखें तो देखिए जापानी स्टाइल अफ मैनेजमेंट जो है या जापानी एनिमेशन जो है उन्होंने देखिए विश्व में बिल्कुल एक धूम सी मचा रखी है या अगर हम देखें कि उनके उत्पाद कैसे है या उनका जो ओवरॉल सिस्टम है प्रणाली है वो विश्व भर में अब देखिए क्वालिटी और पर्फॉर्मेंस का एक परियाय बन गया है जैसे कि आप देखिए होंडा कार्ज है या सोनी का नाम किसने नहीं सुना है मिट्सुबीशी है एलेक्ट्रिकल अप्लाइंस है तो इन सब के बारे में हम सब लोग जानते है अब यदि अगर हम लोग भारत की बात करें तो असी के दशक में आपको अगर याद हो तो मारू सुजुकी जो गाड़ी थी घर घर में उसको पहुंचाने में किसका योगदान था आप यह समझे जापानियों का बहुत बड़ा योगदान था या अगर हम अब देखें तो बहुत सारे इंस्टिट्यूट्स जो है वह जापानियों द्वारा स्थापिक किये जा रहे हैं एजुकेशनल इंस्टिट्यूट्स या सबसे बड़ा जो जापानी जो प्रॉजेक्ट है हाइ स्पीड रे लिंक जो है मुंबई और एहमदाबाद के बीच में वो भी जापानियों की मदद से ही बनाई जा रही है तो बहुत सारी ऐसी चीज हैं जिससे हम लोग जापानिय जरूरी होगा हमें अब्वियस बात है कि उन लोगों के बारे में जादा जानना होगा उनकी संस्कृति के बारे में जानना होगा उनकी भाशा सीखनी होगी और यही सबसे आसान तरीका है कि हम जापानी लोगों के बारे में और उनकी संस्कृति के बारे में जान सकते हैं ये बात हम लोग सबसे जादा अधिक समझ सकते हैं क्योंकि भारत जो है वो बहु भाशी देश है यानि कि बहुत सारी भाशाएं यहाँ बोली जाती हैं, हर प्रांत में, हर क्षेतर की भाशा अलग है। तो भारत में हिंदी जादा बोली जाती है समझी जाती है और यही कारण था कि यह जो कोर्स है इसको हमने हिंदी में किया क्योंकि अभी तक जो material available है net पर वो सारा अंग्रेजी में है और दूसरी बात यह है कि हिंदी ग्रामर और जापानी जो व्याकराण है वो बहुत मिलते जुलते हैं बहुत समानता है उसमें तो आसानी से समझा भी जा सकता है तो जादा से जादा लोग इसको पढ़ सकें जान सकें समझ सकें और इन जापानी जो प्रोजेक्ट्स है उसमें काम कर सकें इसलिए यह जो कोर्स है यह हिंदी में बनाया गया एक और कारण है कि बहु वो उच्च शिक्षा के लिए जापान जाते हैं या बहुत सारी जापानी कंपनियों में काम करते हैं तो इस कारण से भी ये कोर्स हिंदी में किया गया क्योंकि जब आप कहीं विदेश जाईए वहां की भाषा अगर आपको पहले से मालुम है तो आपके लिए वहां रहना बहुत आसान हो जाता है तो हम उमीद करते हैं कि इस कोर्स से आप लोग को फायदा होगा और आप लोग जापानी भाषा जो है बहुत अच्छे से खुश हो करके सीख सकेंगे आप लोग सब JLPT के बारे में जानते ही हैं जापनीज लांगविज प्रोफिशनसी जो टेस्ट है उसका लेबल 4 आप बहुत आराम से ये कोर्स करने के बाद कर पाएंगे लेकिन इसके साथ एक कंडिशन है वो कंडिशन ये है कि मेहनत आपको भी पूरी करनी पड़ेगी भी बिना मेहनत के ये संभब नहीं हुपाएगा और दूसरी बात ये है कि आपको ये अभी ही बता दिया जाये कि ये जो कोर्स है, ये जो सीरीज है ये कोई कोचिंग कोर्स नहीं है ये भाशा यहां सिखाई जाईगी और आप भाशा सीख करके अपनी महनत से, नेट से भी देख करके आप बहुत आराम से JLPT का N4 लेवल तक आप पास कर सकते हैं तो आएए देखते हैं कि आज हमारे कोर्स में क्या है और इस Lesson 1 में हम लोग क्या क्या करेंगे तो देखिए जापानी भाषा में Intonation और Body Language यानि कि हाथों के और शकल के हाव भाव का बहुत महत्व है इसका अर्थ यह है कि भाषा में बोलते समय उतार चड़ाव पर अधिक ध्यान दिया जाता है और इसी के साथ महिलाओं के द्वारा प्रयोग किये जाने वाले जो शब्द हैं वो अलग होते हैं और पुरुषों द्वारा जो शब्द प्रयोग किये जाते हैं वो अलग होते एक और भी बहुत महतुपूर्ण बात है जो भाशा में दिखाई देती है वो है कि आदर सूचक शब्दों का प्रयोग बहुत freely किया जाता है ये शब्द formal स्थिती में ही नहीं प्रयोग किये जाते हैं बलकि साधारन दैनिक जीवन की भाशा में भी इनका प्रयोग दिखाई देता है आदर सूचक शब्द भाशा का एक बहुत बड़ा और एक बहुत महतुपूर्ण हिस्सा है और ऐसे बहुत से शब्द और अभिव्यक्तियां हैं जो चीनी भाशा से ली गई हैं और वर्तमान में भी आज भी भाशा में प्रयोग की जा रही हैं इन सबके बारे में हम लोग लेक्चर के दौरान बात भी करेंगे लेकिन उससे पहले हम लोग देखते हैं कि जो लिपियां हैं जो प्रयोग की जाती हैं वो क्या है तो देखिए अभी तक जो आपने भाशा सीखी होगी कभी foreign language या भारत की कोई अन्य भाशा सीखी होगी त तो उसमें आपने देखा होगा कि एक लिपी है यानि कि उसी लिपी में हम पढ़ते हैं जो पढ़ते हैं वो लिखते भी हैं लेकिन जापानी में तीन लिपियां हैं अब इन में से जो दो लिपियां हैं वो phonetic हैं या जिसे हम हिंदी में कहते हैं धन्यात्मक हैं यानि कि ज ऐसे की देवनागरी में हैं, ये दोनों लिपियां जो हैं, ये चीनी चित्र लिपी से बनाई गई हैं, इनको काना लिपियां कहते हैं, चित्र लिपी का अर्थ है कि तस्वीर से कोई चीज को लाइनों में दिखाना, इसके बारे में हम लोग आगे भी बात करेंगे, काना लि प्रयोग किया जाता है, तो आप देखेंगे आगे यह तीनों स्क्रिप्ट मिला करके लिखा जाता है, ऐसा पहले नहीं था पहले जो दो Fonetic स्क्रिप्ट्स थी उनमें लिखा जाता था अलग-अलग लेकिन अब सब मिला करके लिखा जाता है यह स्क्रिप्ट्स है हिरागाना काता काना और कांजी अब आप हिरागाना में देखेंगे कि यह थोड़ी सी अलग है इस स्क्रिप्ट से यह काता काना कहलाती है जैसा कि बिसिकली चाइनीज है, तीनों स्क्रिप्ट्स बिलकुल अलग हैं, इनके बारे में आगे हम लोग देखते हैं, तो ये काना लिपियां क्या हैं, देखिए, हीरा गाना लिपी है, और ये ध्वन्यात्मक लिपी है, जैसा कि हमने आपको बताया, अब हीरा गाना जो लिपी है, वो जापानी मूल के शब्दों को लिखने में प्रयोग में आती है, इसका क्या अर्थ है, इसका अर्थ ये है कि जो भी जापानी शब्द हैं, यानि कि उरिजनली जो जापानी शब्द हैं, उनको हीरा गाना में लिखा जाता है, देखिए, ये है आ, ये कुछ ध्वनिया हैं, इसके बारे में हम लोग डीटेल में आगे भी बात करेंगे अब इसको जोड़ करके इस प्रकार से लिखा जाता है तो इस प्रकार से हिरागाना लिपी में लिखा जाता है पूरी भाषा लिखी जा सकती है हिरागाना में क्यों चित्र लिपी की आवश्चक्ता पड़ती है उसके बारे में आगे भी बात करेंगे लेकिन अभी आपको बता दे कि बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जो एक समान है एक ही ध्वनी है उन शब्दों की लेकिन अर्थ अलग है तो अर्थ कैसे पता चलेगा? वो कांजी से पता चलता है इसलिए तीनों लिपियां मिला करके लिखा जाता है ही रागाना ऐसे लिखी जाती है आ, इ, उ, ए, ओ का, की, कु, के, को जैसे आसा, निहोन, निहोन माने जापान, निहोन जिन माने जापानी, लोग, निहोंगो माने जापानी भाषा तो इस प्रकार से मिला करके ये लिखा जाता है ये राउंड है आप देखेंगे खड़ी-खड़ी लाइने नहीं है, थोड़ा round लगता है, cursive है ये हीरागाना अब देखिए दूसरी लिपी भी है, वो है काता काना काता काना जो है, वो angular है, यानि कि बहुत sharp lines है उसमें बहुत आपको दिखेगा खड़ी-खड़ी लकी रहे हैं, आड़ी-तिर्ची लकी रहे हैं और हीरागाना से बिलकुल अलग दिखेगी ये script क्यूं हम use करते हैं, इसलिए use करते हैं कि जितने भी शब्द जो जापानी मूल के नहीं है जो की विदेशी शब्द हैं, उनको हम कताकाना में लिखते हैं अब अभी हमने आपको बताया कि ये बहुत angular है, ये क्यूं angular है देखिए कताकाना और हीरागाना दोनों जो script हैं, वो कांजी से बनी हैं, यानि कि चित्रलिपी से बनी हैं और वो जो आड़ी तिर्ची लकीरे जो आपको कांजी में दिखती हैं, उसी से कताकाना बनाई गई अब क्यूं बनाई गई? क्यूंकि जब बहुत धर्म के प्रचारक जो हैं, जापान आए और बहुत धर्म का प्रचार करने के लिए उन्होंने कुछ scriptures जो हैं, वो अपने साथ जापान ले करके आए तो उनको याद करने के लिए, शौट हैंड के रूप में, जो है, वो कताकाना शुरू में उत्पन हुई अब वो कांजी के जो characters थे, वो बहुत difficult थे याद करना, बहुत मुश्किल थे, लेकिन उसकी ध्वनी जो थी, उसको किसी तरीके से कताकाना में लिख करके, शौट हैंड के तरीके से लिख करके याद किया जाने लगा, तो शुरू में सबसे पहले कताकाना की उत्पत्ती उसके बाद हिरागाना बनी है, देखिए, ये भी ध्वन्यात्मक लिपी है, ध्वनी से बनाई गई है और विदेशी शब्दों को लिखने में प्रयोग में आती है, अब आप देखेंगे कि अगर हम कताकाना यहाँ आपको लिख के दिखाएं तो आ, ई, उ, ए, और ओ, और कताकाना में भी यह लिखा है, आ, ई, उ, ए, और ओ, तो आप देखेंगे कि यह बहुत अंगिलर है, बहुत शार्प जो है इसकी लकीरे हैं और यह थोड़ी राउंड है, इसमें वर्ड्स भी आप देखिए, सब विदेशी वर्ड्स होंगे, जैसे कि हम लोग के नाम होंग या अंग्रेजी में जैसे आप पापा कहेंगे, मामा कहेंगे, या मिल्क, अब मिल्क क्योंकि विदेशी शब्द है, तो हीरा गाना में उसके लिए प्रापर ध्वनी नहीं है, इसलिए उसको कताकाना में लिखा जाएगा, तो इसको क्या कहा जाएगा? अब ओरेंज को ओरेंजी, बनाना को बनाना, रेमोन, लेमन, केक, केकी, ये जितने शब्द हैं, या अंग्रेजी के शब्द हैं, तो इनको कताकाना में लिखा जाएगा, कताकाना की उत्पत्ती मानते हैं कि नवी शताबदी में हे यान काल के दौरान इसकी उत्पत्ती मान जाती है, देखिए, अभी आपको लिख के भी दिखाया है, आ, आ, ई, उ, ए, ओ, मि, र, क, को, ही, जब भी लॉंग साउंड होगी, तो ये डैश लगाया जाता है, को, ही, के, कि, जैसे अगर हमारा नाम लिखा जाएगा तो मि, स, र, या अमेरिका लिखा जाएगा तो आ, मे, र, क, इंडो, इंडिया, इ, न, दो, इस प्रकार से कतकाना में लिखा जाता है, सब विदेशी शब्द कतकाना में लिखे जाते हैं, पहले ये शब्द, अधिकतर, चीनी हुआ करते थे, अब हर जगह के शब्द, जो है भाषा में प्रयोग होते हैं, इसलिए कतकाना में लिखे जाते हैं, अब एक तीसरी लिपी भी है, जिसके बारे में हमने आपको अभी बताया, तो वो क्या है, ये चीनी चित्र लिपी है, और चित्रों को लाइनों में डिपिक्ट करके, उसको अर्थ दिया गया है, तो वो चित्र लिपी जो है, वो मुलता तो चीनी चित्र लिपी ही है, लेकिन उसको जापानी में भी प्रयोग किया जाता है, आईए देखते हैं, वो क्या है, लिपी में ध्वनी प्रकट करने वाली अक्षर माला की जग है भाव चित्रों द्वारा कोई आईडिया या कॉंसेप्ट को दर्शाय जाता है यानि कि आईडियोग्राम्स और पिक्टोग्राम्स हैं जिससे चित्र देख करके ही उसका अर्थ समझ में आ जाता है हो सकता है कि आप चीनी या जापानी भाषा में उसको प्रणाउंस ना कर सकें उसका उच्चारण आपको ना पता हो लेकिन चित्र देखते ही आप समझ जाएंगे कि इसका अर्थ क्या है इसको लिखने के नियम पहले से निर्धारित हैं अब देखिए इनको जोड़ जोड़ करके शब्द बनाए जाते हैं देखिए नी होन या नी होन जिन या नी होन गो या हाना और मी तो इनके अर्थ क्या है ये अफकोस हम लोग अपने लेक्चर के दौरान भी करेंगे फिलहाल आप केवल ये देखिए कि ये चित्र लिपी या ये कांजी क्या है और कैसे जोड़ करके शब्द बनाए जाते हैं अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे थोड़ा सा सोचेंगे तो आपको ये लगेगा कि हाँ हम लोग भी तो चित्र लिपी का प्रयोग करते हैं अगर आप अपने मुबाइल पे खुब मेसेजिस भेजते हैं तो आप समझ जाएंगी कि हम इमोजीज का जो प्रयोग करते हैं वो भी तो एक प्रकार से चित्र लिपी ही है कुछ चित्र के माधियम से हम आइडिया डिपिक्ट करते हैं जैसे कि आप देखिए अगर बारिश हो रही है तो उपर से बूदें टपकाते हैं अगर हम चोटी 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 बूदें इस तरीके से टपकाएंगे तो कोई भी यह नहीं कहेगा कि यह लहरे आ रही है हर व्यक्ति यही कहेगा कि यह बारिश हो रही है या अगर हम कागस पे नदी ऐसे करके बना दें तो हर व्यक्ति यही कहेगा कि यह नदी है यह लहर नहीं है और अगर हम ऐसे करके बनाते हैं तो हमेशा समझने वाला यही समझेगा कि ये लहर है और ये बारिश नहीं हो रही है तो इस प्रकार से हम भी बहुत सारी चित्रलिपी यूज़ करते हैं आपने ये वोल्टेज के लिए बहुत देखा होगा डेंजर का सिगनल कि वो एक खोपड़ी है और उसमें जो है वो क्रॉस बना हुआ है तो वो भी तो एक प्रकार से चित्रलिपी है उसको देख के हम समझ जाते हैं या सीड़ी का फिगर बना करके बताते हैं कि यहां सीड़ी है यहां उपर जाना है या नीचे जाना है तो इस प्रकार से बहुत सारी चित्रलिपिया हैं जो हम लोग भी प्रयोग करते हैं देखिए जैसा कि हम अभी आपको बता रहे थे ये लहरे ही होगी या अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो ये नदी ही मानी जाएगी या अगर आप इस प्रकार से पानी दिखाएंगे तो ये बारिश ही होगी सिग्रेट का धुआ दिखाएंगे तो यह होगा कि नहीं भई यहाँ पे आपको पीना मना है तो इस प्रकार से बहुत सारी चितरलिपी है जो हम लोग भी प्रयोग में लाते हैं अब आप जापानी चितरलिपी देखिए यह देखिए यह आदमी खड़ा है तो हम भी आदमी जब बनाते हैं तो इसी प्रकार से बनाते हैं अब इस तरीके से आदमी खड़ा है अपने हाथ दबा करके तो यह जो चितरलिपी है यह जो कांजी है आगे से हम लोग कांजी ही कहेंगे इसको तो यह जो कांजी है यह हितो के लिए कांजी होती है यानि कि परसन के लिए व् तो यामा मने पहाड जैसा कि आप देख रहे हैं अब अगर इसकी आप cross section देखेंगे तो यह इस प्रकार से आएगा और इसकी देखिए पीक बन गई है यह बेस बन गया यहाँ पे तो इस प्रकार से बनाया जाता है अब आप हमेशा इसको पहाड के रूप में ही याद करिएगा और देखिएगा यह नदी है पानी बह रहा है इस पानी को हम vertical बना देते हैं और यह कावा यानि की नदी की कांजी बन जाती है इसी प्रकार से आप देखिए पेड़ है अब यह कांजी बनी है पेड़ की तो अगर हम इसमें ऐसे कर दें तो आपको लगेगा कि यह पेड़ ही है अगर इसका cross section करते हैं तो यह बनता है तो पेड़ की कांजी है इसी प्रकार से देखिए field है चावल जब बोते हैं तो इस तरीके से मेड़ी बना करके उसमें पानी भरा जाता है और फिर यहाँ पे आप चावल बोते हैं तो बिल्कुल वही image है एक खेत की और उससे यह बना है ता इसकी reading ता है और meaning है इसका field अब देखिए आदमी की कांजी कैसे बनी है आदमी खेत में काम करता है और खेत में काम करने के लिए बहुत ताकत चाहिए तो यह तो खेत की कांजी हो गई और जो ताकत की कांजी है यह आती है यहाँ से तो जब आप इन दोनों को जॉइन कर देते हैं तब ये पुरुष की कांजी बन जाती है यानि कि ओतो कोनो हितो और देखिए, ही की कांजी है यह, यानि कि दिन की कांजी है, तो सूरज क्या करता है, सूरज रात और दिन में दो भाग कर देता है, 24 गंटे के, तो इसलिए दिन के दो भाग हो जाते हैं, तो एक, दो, तीन और चार, एक, दो, तीन और चार, इस प्रकार से दिन की कांजी बन तो ये एक introduction है, आगे भी हम लोग बहुत कुछ करेंगे इसके बारे में, कांजी के बारे में, अब यहां पर आप देखेंगे हम इसको ऐसे नहीं बना सकते हैं, या ऐसे बना दिया और फिर ऐसे कर दिया, इसका एक decided तरीका है कि एक, दो, तीन और चार, यानि कि एक, दो, ती इसी प्रकार से ये बनाया जाएगा, अब आईए हम लोग हीरा गाना लिखना भी देखते हैं, तो देखिए, आ, ई, उ, ए, ओ, ये तो वावल्स हैं, अब इन वावल्स में हम sound क को जो है, मिला देते हैं, इसी प्रकार से सब साउंड हैं, तो देखिए, का, की, कू, के और को, इसी प्रकार से सा है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा अलग है, सी नहीं है, शी है, जैसे अंग्रेजी में हम एसेच ई लिखते हैं, वो एसेच आई, शी है, सू, से और सो, अब ता साउंड में आप फिर से आ लगाए, तो ता और ये अलग है, ये एक्सेप्शन है, ये ये एक्सेप्शन है, ये ती नहीं है, ये है ची, और इसी प्रकार से ये तू नहीं है, ये है ट्सू, ट्सू, आधा तो और सू, तू, आधिता की साउंड है, तो ये है ता, ची, तू, ते और तो, ऐसे ही ना में, अगर आप ये लगाएंगे, पूरा उपर वाला आ, ई, उ, ए, ओ, तो ना, नी, नू, ने, और नू, ऐसे ही हा में है, हा, ही, हू, हे, हो, और साउंड म म म म म म म हैं, म, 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 और या, यू और यो, अब आप कहेंगे कि ये दोनो क्यों नहीं है यहाँ पे Q missing है पहले थे लेकिन अब क्योंकि ये जो E sound है ये इससे बहुत मिलती है और ये A sound जो है वो इससे बहुत मिलती है इसलिए ये दोनों यहां से हटा दिये गए हैं केवल या यू और यो हैं और फिर रा में रा री रू रे रो और इसी प्रकार से sound जो व है उसमें वी वू वे और वो तो ये तीन नहीं है यहां पे क्योंकि या की तरीके से ये भी बहुत इससे मिलती जुलती है पहले थी लेकिन अब हटा दी गई है और ओ sound है और इन sound है ये half sound है और ओ जो sound है ये ये तो वावल है ये sentence को join करने में प्रयोग में आता है तो ये आपकी हिरा गाना है ये 46 इन नमबर है इन ही हिरा गाना से वो sounds भी बने हैं देखिए गा क में क साउंड में आप ये छोटा सा लगा दीजे और ये गा बन जाता है इसी प्रकार से गी गू गे और गो ये सा साउंड से basic है देखिए सा का तो ये बन जाता है जा जी जू जे जो ये भी एक exception है फिर ये दा साउंड है ये ता से बनता है त से बनता है ये स स से बनता है स स बनता है ये क से बनता है और दा जी जू ये दोनों exception है यहां पर फिर ये ह स से बनता है ह से बा बी बू बे बो ये लगा करके छोटा सा और यहां पर ये circle लगाते है और पा पी पू पे पो ये दोनो ह से बनते हैं, तो ये टोटल 25 हैं इन नंबर, और अगर हम लोग देखेंगे, तो टोटल नंबर जो है हिरागाना का, वो है 71, अब इसके अलावा भी कुछ और साउंड्स हैं, वो या, यू, और यो को क साउंड में, श साउंड में, च, न, ह, म, र, इन में मिला करके छोटी साउंड बनाई गई है, देखिए, अगर हम की लिखते हैं, की, तो की ये है, और अगर हम या लिखते हैं, तो या ये है, की और या, की या, लेकिन हमें शॉर्ट साउंड चाहिए, और क्यूंकि हमारे पास प्राविजन नहीं है, कि हम किसी भी लेटर को काट करके आधा दिखा सकें, जैसे कि हम हिंदी में करते हैं, तो हम इसको नीचे लिख देते हैं, की और लाइन के ओपर यहा छोटा बना करके या कर देते हैं, तो ये साउंड छोटी बन जाती है, ये बन जाता है क्या, इसी तरीके से क्यू और क्यो, इसी प्रकार से शा तो यह sound short है, अगर आप पूरा लिख देंगे तो यह दो sound बन जाएंगी, एक की की और एक या की, इसलिए इसको छोटा बना करके लिखा जाता है, क्या, को, च, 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 यानि की तितली, तो इस प्रकार से यह छोटी sound बनाई जाती है, अब देखिए और भी है इसमें, और प्या, प्यू, प्यो, तो यह पी या नहीं है, यह प्या है, आधा प और या, हमारे हां हिंदी में यह सुविधह है, कि हम आधा शब्द कर सकते हैं, यहां पर यह सुविधह नहीं है, या ग्या इस प्रकार से लिखा जाता है तो आप इसको देख सकते हैं अब लिखने का तरीका जो है stroke order बहुत clear है यहाँ पे इसका आप अभ्यास करिये हीरा गाना का है यह और यहाँ पे देखे कता काना है उसी प्रकार से आपके पास कता काना भी है बिल्कुल सेम तरीका है याद करने का केवल स्क्रिप्ट अलग है रूल वही है देखिए का, की, कू, के और को सा, शी, सू, से और सो इसका भी स्ट्रोक और दिया हुआ है और कतकाना और हिरागाना दोनों जो है वो लेफ्ट से राइट और अप से डाउन दोनों लिखी जा सकती है जब आप अप से डाउन लिखते हैं उपर से नीचे तो यहां से शुरू होता है और इस प्रकार से जाता है यानि कि एक, दो, तीन, चार इस प्रकार से वो आगे बढ़ेगा ये भी तरीका है लिखने का जो कि अधिकतर आपको अख़बारों में दिखेगा और नौवल्स में दिखेगा लेफ्ट से राइट लिखने का भी तरीका है और वो आपको जादा तर स्कूल में प्राक्टिस करवाया जाता है जब हम लेफ्ट से राइट लिखते हैं तो हम यहां से उपर नीचे लिख करके ऐसे नहीं जाते हैं उपर से नीचे लिखने में केवल राइट से लेफ्ट जाया जाता है जैसे उर्दू में लिखते हैं अब देखिए इसकी भी short sound है क की short sound है श, च, न, ह, म और र इन सब की short sound है और या या यू और यो इनको नीचे लिख दिया जाता है छोटा करके तब short sound बन जाती है जो हीरागाना में rules है वही कताकाना में भी rules है जैसा कि आपको बताया है इसका भी stroke order बहुत clearly लिखा हुआ है इसको देखिए और इसका अभ्यास करिए अब देखिए तीनों लिपियों को मिला करके कैसे भाशा लिखी जाती है देखिए ये एक sentence है वाताशीवा इंदो जिन देस इसमें आप देखेंगे कांजी भी है हीरागाना भी है और इंदो क्योंकि जापानी शब्द नहीं है इसलिए कताकाना में लिखा हुआ है और फिर से जापानी है और देस है एक और चीज़ आप यहाँ notice करेंगे देखिए वो यह है कि यहाँ पर हमने space दी है देखिए यहाँ पर space दी है यहाँ पर भी space दी है जापानी में लिखते समय space नहीं दी जाती है पाताशीवा इंदो जिन देस तो जब हम पढ़ते हैं अगर तीनो script हैं तो हमें पढ़ने में इतनी मुश्किल नहीं होती क्योंकि हम समझ जाएंगे कि यह बाहर का शब्द है यह कांजी है इसके बारे में हमें पता है और बाकी हीरा काना है अब यह जैसा कि आपको अभी बताया left से right भी लिखी जाती है और आप यह देखेंगे कि उपर से नीचे भी लिखी जाती है और इस प्रकार से बढ़ा जाता है उपर से नीचे लिखते हुए right to left जाया जाता है वाताशिवा राओ देस वाताशिवा इंदोजिन देस इस प्रकार से लिखा जाएगा अब देखी अभी आपने स्वर किये हैं आ-ई-उ-ए-ो तो उससे कुछ शब्द भी आप याद कर लीजे आहिरू, आरी, इसू, इनू इनके सबके अर्थ यहाँ पर लिखे हैं आप हमारे बाद भी उच्चारण कर सकते हैं उशी, उच्ची, ए-बी, एकी, ओरी गामी, ओम ओरी गामी देखिए दो शब्दों से बना है पेपर फोल्डिंग है यह ओरी माने लपेटना और गामी माने कागस तो कागस को लपेटने की टेकनीक उसे ओरी गामी कहते हैं देखिए तस्वीर के साथ भी है आरी, आसे, तस्वीर से यह आप समझ जाएंगे क्या आर्थ है इनू, इसू, उसागी, उमा, एमपिट्स, और ओम अब यहाँ पे साउंड न है, एनपिट्सू की साउंड है न की लेकिन बोलते म हैं, उससे आसान होता है तो एमपिट्सू होट दबा करके बोलिए और आसानी से यह बोला जाएगा इसका रूल है, रूल आपको आपके लेसन में बताएंगे अब देखिए, क साउंड है, कानी, कासा, किरिन, किमोनो, कुसा, कुट्सू, केकी, केसा, कोही, कोचा अभी आपने देखा, देखिए, कोचा, छोटी साउंड आपने पढ़ी है, कोचा अब है, खारास, खाबान, कानी, कि, कुट्सू, कुमो, केशी गोमो, कोचा आपको लगेगा कि हम लोग यह क्यूं कर रहे हैं, यह जरूरी है क्यूंकि आपको वाक्य बनाने में बाद में बहुत आसानी होगी सासे, सकाना, सारू, शिका, शिमाउमा, सुजुमे, सुइका, सेमी, सेबीरो, सोरा, सोबा और तस्वीर के साथ भी है, सकाना, सारा, शिका, सुशी, सुजुमे, सिक्केन, साबुन को कहते हैं, सोबा ये नूडल्स हैं, ड्राइ नूडल्स हैं, जो कि हम लोग भी बहुत यहां खाते हैं अब आपके लिए थोड़े से नए शब्द हैं, आशी, आसे, इशी, इतो, उए, उता, एकी, एदा, ओनी, ओकाशी, ओतेरा और इसी प्रकार से क सीरीज के हैं, काबान, कागी, कि, किसने, कुची, कुदामोनो, कुशी, केटाई, केशिगोमु, कोदोमो, कोचा और स से है सके, सारा, समे, शिच्चि, शिंगो, सुमो, सुशी, सेंता की, सेता, सोरा अब आज हम लोग गिंती भी करेंगे, तो जल्दी से गिंती कर लेते हैं, देखिए इची, नि, सान, योन, शी भी कहते हैं इसे, गो, रोकु, नना, शीची भी कहते हैं, हाची, कु, क्यू, या क्यू भी कहते हैं, जू, यह आपकी गिंती है, यह, यह, और, यह, एक्सेप्शन्स हैं, अलग-अलग जगहें इनका प्रयोग होता है, इसके साथ इसकी कांजी भी दी हुई है, यहाँ पे आप देख रहे हैं, यह कांजी हम लोग अपने लेक्चर में करेंगे, और, आपके लिए देखिए, एक एक्स्प्रेशन भी है, ओहायो गोजाइमास, इसी इंटोनेशन के साथ इसका प्रयोग करिए, यह, देखिए, दो जने आपस में मिल रहे हैं, सवेरा हो रहा है, यहाँ पे, सूरज उपर चढ़ा हुआ है, और, यह, देखिए, इनके हाथ दोनों के कहां हैं, हाथ दोनों के जो हैं, अपने साइड में हैं, और, एक दूसरे से जुक करके, ओहायो गोजाइमास कहते हैं, या, खुशी से भी बच्चे जो हैं, हाथ उठा करके भी, इनफॉर्मली, ओहायो गोजाइमास कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखने अपन सु 왜ली बात ये है कि 10 बजे के बाद ओहायो गुजाय मास नहीं कहा जाता है। ये नहीं कि कैज्वली आपने हात उठाया, और हलो की तरीके से ओहायो गुजाय मास कह दिया। ऐसा नहीं होता है। कढ़े होकर के पैर बिलकुल साथ में जोड़कर के, हाथ किनारे करके तब ओहायो गुजाय मास कहा जाता है खास करके अपने बढ़ों से फिर देखिए यहाँ पे कोनी चिवा है आप रस्ते में कहीं मिले या किसी से भी कहीं आफिस में कहीं मिले दस बजे के बाद तो ओहायो गुजाय मास के बजाए आपको कोनी चिवा का प्रयोग करना होगा which means good day हाथ उठा करके भी जुक करके भी लेडीज जेनरली खड़े हो करके जुक करके तब कोनी चिवा करती है और यह आपके लिए ग्रहकार यह है देखिए दो ग्रूपस हैं इसमें कुछ शब्द लिखे हैं इधर की तरफ भी शब्द लिखे हैं तो इनको मैच करिए और इसी प्रकार से नंबर्स को मैच करिए और सही नंबर लिखिए कुछ तस्वीरे हैं कुछ नंबर्स दिये हुए हैं इनको जापानी में लिखने की कोशिश करिए और देखिए आपके पास एक और expression है माता आई माशो इसका अर्थ है फिर मिलते हैं माता का मतलब है दोबारा और आई माशो का मतलब है मिलना तो लेट्स मीट अगेन तो माता आई माशो इसी expression के साथ हम यहीं पर आज का lesson खतम करते हैं और जल्दी ही आपसे फिर मिलेंगे next lesson में बहुत सारा नया कुछ ले करके तब तक जो आज किया है जो script आज करी है जो words आज आपको बताएं हैं नए शब्द हैं उनको सब को याद करिए और जो quiz है जो पीछे आपके lesson में ग्रहकार दिया गया है उसको करिए जल्दी ही फिर मिलते हैं माता आई माशो नमस्कार धन्यवाद कर दिया जाज कर दिया जाज कर दिया कर दो